दोस्तों, वीडियो के नीचे जो चैनल का नाम दिख रहा है कुछ अलग कुछ रोचक, उसके साइड में जो लाल रंग का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको क्लिक करके साइड में जो बेल आइकन है, घंटा का आइकन, उसको ऑल कर दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूं आपको जानकारी मिले, आपको SMS मिले, नोटिफिकेशन मिले। ठीक है, स्वागत है मेरे चैनल पर दोस्तों। अब तक हमने Valmiki Ramayan का बहुत सारा चैप्टर अभी तक पढ़ लिया है, शुरुआत से लेकर के रामायण रचना से लेकर के राम का वन में जाने तक हमने पढ़ लिया है। ठीक है, तो पिछले सारे वीडियो आप देख सकते हैं, शुरुआत से देख सकते हैं। इसके लिए इस वीडियो के नीचे जो चैनल का नाम है उस पर क्लिक कीजिएगा, फिर प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं शुरुआत से। उसके बाद आज का चैप्टर है श्री राम का राजा को उपलब्ध देते हुए कैकेयी से कौशल्य आदि के अनिष्ट की आशंका बताकर लक्ष्मण को अयोध्या लौटने के लिए प्रयत्न करना, लक्ष्मण का श्री राम के बिना अपना जीवन असंभव बताकर वहां जाने से इनकार करना, फिर श्री राम को उन्हें वनवास की अनुमति देना। उस वृक्ष के नीचे पहुंचकर आनंद प्रदान करने वालों में श्रेष्ठ श्री राम ने, कौन सा वृक्ष ये मैंने पिछले वीडियो पे बताया है, ठीक है, तो उस वृक्ष के नीचे पहुंचकर आनंद प्रदान करने वाले श्रेष्ठ श्री राम ने सायंकाल की संध्यापासना करके लक्ष्मण से इस प्रकार कहा। तो ये चित्र है वन में जाने तक का। तो श्री राम ने लक्ष्मण से कहा, सुमित्रानंदन, आज हमें अपने जनपद से बाहर ये पहली रात प्राप्त हुई है जिसमें सुमंत्र हमारे साथ नहीं है। सुमंत्र मतलब राजा दशरथ का जो मंत्री था। इस रात को पाकर तुम्हें नगर की सुख सुविधाओं के लिए उत्कंठित नहीं होना चाहिए। लक्ष्मण, आज से हम दोनों भाइयों को आलस्य छोड़कर रात में जागना होगा, क्योंकि सीता के योगक्षेम हम दोनों के ही अधीन है। सुमित्रानंदन, ये रात हम लोग किसी तरह बिताएंगे और स्वयं संग्रह करके लाए हुए तिनकों और पत्तों की सैया बनाकर उसे भूमि पर बिछाकर उस पर किसी तरह सो लेंगे। जो बहुमूल्य सैया पर सोने के योग्य थे वे श्री राम भूमि पर ही बैठकर सुमित्रा कुमार लक्ष्मण से ये शुभ बातें कहने लगे। लक्ष्मण, आज महाराज निश्चय ही बड़े दुख से सो रहे होंगे, परंतु कैकेयी सफल मनोरथ होने के कारण बहुत संतुष्ट होगी। कहीं ऐसा न हो कि रानी कैकेयी भरत को आया देख राज्य के लिए महाराज को प्राणों से भी विरक्त कर दे। महाराज का कोई रक्षक न होने के कारण वे इस समय अनाथ हैं, बूढ़े हैं और उन्हें मेरे वियोग का सामना करना पड़ा है। उनकी कामना मन में ही रह गई तथा वे कैकेयी के वश में पड़ गए हैं। ऐसी दशा में वे बेचारे अपनी रक्षा के लिए क्या करेंगे।
तो श्री रामचंद्र जी ने जो बातें कही है वे लक्ष्मण की परीक्षा के लिए तथा उन्हें अयोध्या लौटने के लिए कही गई है। वास्तव में उनकी ऐसी मान्यता नहीं थी, यही बात व्याख्याकारों ने स्वीकार की है। तो श्री राम लक्ष्मण की परीक्षा कर ले रहे हैं कि वो देखना चाहते हैं लक्ष्मण सच में वन में मेरे साथ रुकना चाहता है या नहीं, इसलिए लक्ष्मण जी का श्री राम जी टेस्ट ले रहे हैं। अपने ऊपर आए हुए इस संकट को और राजा की मतिभ्रांत को देखकर मुझे ऐसा मालूम होता है कि अर्थ और धर्म की अपेक्षा काम का ही गौरव अधिक है। लक्ष्मण, पिताजी ने जिस तरह मुझे त्याग दिया है उस प्रकार अन्य आज्ञा होने पर भी कौन ऐसा पुरुष होगा जो एक स्त्री के लिए अपने आज्ञाकारी पुत्र का परित्याग कर दे। कैकेयी कुमार भरत ही सुखी और सौभाग्यवती स्त्री के पति हैं, जो अकेले ही हष्टपुष्ट मनुष्यों से भरे हुए कौशल देश का सम्राट की भांति पालन करेंगे। पिताजी अत्यंत वृद्ध हो गए हैं और मैं वन में चला आया हूँ। ऐसी दशा में केवल भरत ही समस्त राज्य के श्रेष्ठ सुख का उपभोग करेंगे। सच है, जो अर्थ और धर्म का परित्याग करके केवल काम का अनुसरण करता है वो उसी प्रकार शीघ्र ही आपत्ति में पड़ जाता है जैसे इस प्रकार महाराज दशरथ पड़े हैं। सभ्य, मैं समझता हूँ कि महाराज दशरथ के प्राणों का अंत करने, मुझे देश निकाला देने और भरत को राज्य दिलाने के लिए ही कैकेयी इस राजभवन में आई थी। इस समय भी सौभाग्य के मद से मोहित हुई कैकेयी मेरे कारण कौशल्या और सुमित्रा को कष्ट पहुंचा सकती है। हम लोगों के कारण तुम्हारी माता सुमित्रा देवी को बड़े दुख के साथ वहां रहना पड़ेगा। अतः लक्ष्मण, तुम यहीं से कल प्रातःकाल अयोध्या को लौट जाओ। तो श्री राम जी देखना चाहते हैं कि लक्ष्मण सच में मेरे साथ रहना चाहता है या घर में चले जाना चाहता है, सुख से रहना चाहता है। टेस्ट ले रहे हैं वो। मैं अकेला ही सीता के साथ दंडक वन को जाऊंगा, तुम वहां मेरी असहाय माता कौशल्या के सहायक हो जाओगे। धर्माज्ञ लक्ष्मण, कैकेयी के कर्म बड़े खोटे हैं, वो द्वेष वश अन्याय भी कर सकती है, तुम्हारी और मेरी माता को जहर भी दे सकती है। तात सुमित्रा कुमार, निश्चय ही पूर्व जन्म में मेरी माता ने कुछ स्त्रियों का उनके पुत्रों से वियोग कराया होगा, उसी पाप का ये पुत्र विछोह रूप फल आज उन्हें प्राप्त हुआ है। मेरी माता ने चिरकाल तक मेरा पालन पोषण किया और स्वयं दुख सहकर मुझे बड़ा किया। अब जब पुत्र से प्राप्त होने वाले सुख रूपी फल के भोगने का अवसर आया, तब मैंने माता कौशल्या को जाने अपने से विलग कर दिया। मुझे धिक्कार है। सुमित्रानंदन, कोई भी सौभाग्यवती स्त्री कभी ऐसे पुत्र को जन्म ना दे जैसा मैं हूँ, क्योंकि मैं अपनी माता को अनंत शोक दे रहा हूँ। लक्ष्मण, मैं तो ऐसा मानता हूँ कि माता कौशल्या में मुझसे अधिक प्रेम उनकी पाली हुई वो सरिता का ही करती है।
सरीका ही करती है, क्योंकि उसके मुख से माँ को सदा ये बात सुनाई देती है कि ए तोते, तू शत्रु के वैर को काट खा, अर्थात हमें पालने वाली माता कौशल्या के शत्रु के पाँव को चोच मार दे। वो पक्षिणी होकर माता का इतना ध्यान रखती है और मैं उनका पुत्र होकर के भी उनके लिए कुछ नहीं कर पाता। शत्रु दमन जो मेरे लिए शोकमग्न रहती है, मंदभागिनी सी सो रही है और पुत्र का कोई फल न पाने के कारण निभूति सी हो गई है। उस मेरी माता को कुछ भी उपकार न करने वाले मुझ जैसे पुत्र से क्या प्रयोजन है। मुझसे बिछुड़ जाने के कारण माता कौशल्या वास्तव में मंदभागिनी हो गई है और शोक के समुद्र में पड़कर अत्यंत दुख से आतुर हो उसी में शयन करती है। लक्ष्मण, यदि मैं कुपित हो जाऊँ तो अपने बाणों द्वारा अकेला ही अयोध्यापुरी तथा समस्त भूमंडल को निष्कंटक बनाकर अपने अधिकार में कर लूँ, परंतु परलौकिक हित साधन में बल पराक्रम कारण नहीं होता है, इसलिए मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ। निष्पाप लक्ष्मण, मैं अधर्म और परलोक के डर से डरता हूँ, इसलिए आज अयोध्या के राज्य पर अपना अभिषेक नहीं कराता हूँ। ये तथा और भी बहुत सी बातें कहकर श्री राम ने उस निर्जन वन में करुणाजनक विलाप किया। तत्पश्चात वे उस रात में चुपचाप बैठ गए। उस समय उनके मुख पर आंसुओं की धारा बह रही थी और दीनता छा रही थी। विलाप से निवृत्त होने पर श्री राम ज्वाला रहित अग्नि और वेग शून्य समुद्र के समान शांत प्रतीत होते थे। उस समय लक्ष्मण ने उन्हें आश्वासन देते हुए कहा, अस्त्रधारियों में श्रेष्ठ श्री राम, आपके निकल आने से निश्चय ही आज अयोध्यापुरी चंद्रहीन रात्रि के समान निश्चित हो गई। पुरुषोत्तम श्री राम आज जो इस तरह संतप्त हो रहे हैं, आप जो इस तरह संतप्त हो रहे हैं, ये आपके लिए कदापि उचित नहीं है। आज आप ऐसा करके सीता को और मुझको भी खेद में डाल रहे हैं। रघुनंदन, आपके बिना सीता और मैं दोनों दो घड़ी भी जीवित नहीं रह सकते। ठीक उसी तरह जैसे जल से निकाले हुए मत्स्य नहीं जीते हैं। शत्रु को ताप देने वाले रघुवीर, आपके बिना आज मैं ना तो पिताजी को, ना भाई शत्रुघ्न को, ना माता सुमित्रा को और ना स्वर्गलोक को ही देखना चाहता हूँ। तदनंतर वहाँ बैठे हुए धर्मवत्सल सीता और श्री राम ने थोड़ी ही दूर पर व्हाट वृक्ष के नीचे लक्ष्मण द्वारा सुंदर ढंग से निर्मित हुई सैया देखकर उसी का आश्रय लिया, अर्थात वे दोनों वहाँ जाकर सो गए। शत्रु को संताप देने वाले रघुनाथ जी ने इस प्रकार वनवास के प्रति आदरपूर्वक कहे हुए लक्ष्मण के अत्यंत उत्तम वचनों को सुनकर स्वयं भी दीर्घकाल के लिए वनवास रूप धर्म को स्वीकार करके संपूर्ण वर्षों तक लक्ष्मण को अपने साथ वन में रहने की अनुमति दे दी। तदनंतर उस महान निर्जन वन में रघुवंश की वृद्धि करने वाले वे दोनों महाबली वीर पर्वत शिखर पर विचरने वाले दो सिंहों के समान कभी भय और उद्वेग को नहीं प्राप्त हुए। Next chapter.
लक्ष्मण और सीता सहित श्री राम का प्रयाग में गंगा जमुना संगम के समीप भरद्वाज आश्रम में जाना, मुनि के द्वारा उनका अतिथि सत्कार, उन्हें चित्रकूट पर्वत पर ठहरने का आदेश तथा चित्रकूट के महत्व और शोभा का वर्णन। उस महान वृक्ष के नीचे वो सुंदर रात बिताकर वे सब लोग निर्मल सूर्योदय काल में उस स्थान से आगे को प्रस्थित हुए, यानी आगे चले उस स्थान से जहाँ भागीरथी गंगा से जमुना मिलती है। उस स्थान पर जाने के लिए वे महान वन के भीतर से होकर यात्रा करने लगे। वे तीनों यशस्वी यात्री मार्ग में जहाँ तहाँ जो पहले कभी देखने में नहीं आए थे, ऐसे अनेक प्रकार के भूभाग तथा मनोहर प्रवेश देखते हुए आगे बढ़ रहे थे। सुखपूर्वक आराम से उठते बैठते यात्रा करते हुए उन तीनों ने फूलों से सुशोभित भांति भांति के वृक्षों का दर्शन किया। इस प्रकार जब दिन प्राय समाप्त हो चला, तब श्री राम ने लक्ष्मण से कहा, सुमित्रानंदन, वो देखो, प्रयाग के पास भगवान अग्निदेव की ध्वजारूप उत्तम धूम उठ रहा है, मालूम होता है मुनिवर भारद्वाज यही है। मतलब वहाँ किसी ने आग जलाया था, इसलिए श्री राम जैसा कह रहे हैं, निश्चय ही हम लोग गंगा यमुना के संगम में पास आ पहुँचे हैं, क्योंकि दो नदियों के जलों के परस्पर टकराने से जो शब्द प्रकट होती है वो सुनाई दे रहा है। वन में उत्पन्न हुए फल मूल और काष्ठ आदि से जीविका चलाने वाले लोगों ने जो लकड़ियाँ काटी है वे दिखाई देती है तथा जिनकी लकड़ियाँ काटी गई है वे नाना प्रकार के वृक्ष भी आश्रम के समीप दृष्टिगोचर हो रहे हैं। इस प्रकार बातचीत करते हुए वे दोनों धनुर्धर वीर श्री राम और लक्ष्मण सूर्यास्त होते होते गंगा यमुना के संगम के समीप मुनिवर भरद्वाज के आश्रम पर जा पहुँचे। श्री रामचंद्र जी आश्रम की सीमा में पहुंचकर अपने धनुर्धर वेश के द्वारा वहां के पशु पक्षियों को डराते हुए दो ही घड़ी में तय करने योग्य मार्ग से चलकर भरद्वाज मुनि के समीप जा पहुंचे। आश्रम में पहुंचकर महर्षि के दर्शन की इच्छा वाले सीता सहित वे दोनों वीर कुछ दूर पर ही खड़े हो गए। दूर खड़े हो महर्षि के शिष्य से अपने आगमन की सूचना दिलाकर भीतर आने की अनुमति प्राप्त कर लेने के बाद पर्णशाला में प्रवेश करके उन्होंने तपस्या के प्रभाव से तीनों कालों की सारी बातें देखने की दिव्य दृष्टि प्राप्त कर लेने वाले एकाग्रचित तथा तीक्ष्ण व्रतधारी महात्मा भरद्वाज ऋषि का दर्शन किया, जो अग्निहोत्र करके शिष्य से घिरे हुए आसन पर विराजमान थे। महर्षि को देखते ही लक्ष्मण और सीता सहित महाभाग श्री राम ने हाथ जोड़कर उनके चरणों में प्रणाम किया। तत्पश्चात लक्ष्मण के बड़े भाई रघुनाथ जी ने उनसे इस प्रकार अपना परिचय दिया, भगवान, हम दोनों राजा दशरथ के पुत्र हैं। मेरा नाम राम है और इनका नाम लक्ष्मण तथा ये विदेहराज जनक की पुत्री और मेरी कल्याणमयी पत्नी सती साध्वी सीता है, जो निर्जन तपोवन में भी मेरा साथ देने के लिए आई है। पिता की आज्ञा से मुझे वन की ओर आते देख ये मेरे प्रिय अनुज भाई सुमित्रा कुमार लक्ष्मण भी वन में ही रहने का व्रत लेकर मेरे पीछे पीछे चले आए हैं। भगवान, इस प्रकार पिता की आज्ञा से हम तीनों तपोवन में जाएंगे और वहाँ फल मूल का आहार करते हुए धर्म का ही आचरण करेंगे। परम बुद्धिमान राजकुमार राम का श्री राम का ये वचन सुनकर धर्मात्मा भारद्वाज मुनि ने उनके लिए आतिथ्य सत्कार के रूप में एक गो तथा अर्घ जल समर्पित किया। उन तपस्वी महात्मा ने उन सबको नाना प्रकार के अन्य रस और जंगली फल मूल प्रदान किए, साथ ही उनके ठहरने के लिए स्थान की भी व्यवस्था की। महर्षि के चारों ओर मृग पक्षी और ऋषि मुनि बैठे थे और उनके बीच में वे विराजमान थे। उन्होंने अपने आश्रम पर अतिथि रूप में पधारे हुए श्री राम का स्वागत पूर्वक सत्कार किया। उनके उस सत्कार को ग्रहण करके श्री रामचंद्र जी जब आसन पर विराजमान हुए तब भारद्वाज जी ने उनसे ये धर्म युक्त वचन कहा, कुकुभूषण श्री राम, मैं इस आश्रम पर दीर्घकाल से तुम्हारे स्वागमन की प्रतीक्षा कर रहा हूँ। आज मेरा मनोरथ सफल हुआ है। मैंने ये भी सुना है कि तुम्हें अकारण ही वनवास दे दिया गया है। गंगा और जमुना इन दोनों महानदियों के संगम के पास का ये स्थान बड़ा ही पवित्र और एकांत है। यहाँ की प्राकृतिक छटा भी मनोरम है, अतः तुम यहीं सुखपूर्वक निवास करो। भरद्वाज मुनि के ऐसा कहने पर समस्त प्राणियों के हित में तत्पर रहने वाले रघुकुल नंदन श्री राम ने इन शुभ वचनों के द्वारा उन्हें उत्तर दिया, भगवान, मेरे नगर और जनपद के लोग यहाँ से बहुत निकट पड़ते हैं, अतः मैं समझता हूँ कि यहाँ मुझसे मिलना सुगम समझकर लोग इस आश्रम पर मुझे और सीता को देखने के लिए प्राय आते जाते रहेंगे। इस कारण यहाँ निवास करना मुझे ठीक नहीं जान पड़ता। भगवान, किसी एकांत प्रदेश में आश्रम के योग्य उत्तम स्थान देखिए, सोचकर बताइए जहाँ सुख भोगने के योग्य विधेय राजकुमारी जानकी प्रसन्नतापूर्वक रह सके। श्री रामचंद्र जी का ये शुभ वचन सुनकर महामुनि भरद्वाज जी ने उनके युक्त उक्त उद्देश्य की सिद्धि का बोध कराने वाली बात कही। तात, यहाँ से 10 कोस की दूरी पर एक सुंदर और महर्षियों द्वारा सेवित परम पवित्र पर्वत है जिस पर तुम्हें निवास करना होगा। उस पर बहुत से लंगूर विचरते रहते हैं। वहाँ बानर और रीछ भी निवास करते हैं। वो पर्वत चित्रकूट नाम से विख्यात है और गंधमादन के समान मनोहर है। रामायण शिरोमणि का 10 कोस का अर्थ 30 कोस करते हैं। आधुनिक माप के अनुसार या पढ़ लीजिएगा ये। जब मनुष्य चित्रकूट के शिखरों का दर्शन कर लेता है तब कल्याणकारी पुण्य कर्मों का फल पा लेता है और कभी पाप में मन नहीं लगाता है। बहुत से ऋषि वहाँ जिनके सिर के बाल वृद्धावस्था के कारण खोपड़ी की भांति सफेद हो गए हैं, तपस्या द्वारा सैकड़ों वर्षों तक क्रीड़ा करके स्वर्गलोक को चले गए हैं। उसी पर्वत को मैं तुम्हारे लिए एकांतवास के योग्य और सुखद मानता हूँ। अथवा श्री राम, तुम वनवास के उद्देश्य से मेरे साथ इस आश्रम पर ही रहो। ऐसा कहकर भरद्वाज जी ने पत्नी और भ्राता सहित प्रिय अतिथि श्री राम का हर्ष बढ़ाते हुए सब प्रकार की मनोवांछित वस्तुओं द्वारा उन सबका आतिथ्य सत्कार किया। प्रयाग में श्री रामचंद्र जी महर्षि के पास बैठकर विचित्र बातें करते रहे। इतने ही में पुण्यमयी रात्रि का आगमन हुआ। वे सुख भोगने योग्य होने पर भी परिश्रम से बहुत थक गए थे, इसलिए भरद्वाज मुनि के उस मनोहर आश्रम में श्री राम ने लक्ष्मण और सीता के साथ सुखपूर्वक वो रात्रि व्यतीत की। तदनंतर जब रात बीती और प्रातःकाल हुआ, तब पुरुष सिंह श्री राम प्रज्वलित तेज वाले भरद्वाज मुनि के पास गए और बोले, भगवान, आप स्वभावतः सत्य बोलने वाले हैं। आज हम लोगों ने आपके आश्रम में बड़े आराम से रात बिताई है। अब आप हमें आगे के गंतव्य स्थान पर जाने के लिए आज्ञा प्रदान करें। रात बीतने और सवेरा होने पर श्री राम के इस प्रकार पूछने पर भरद्वाज जी ने कहा, महाबली श्री राम, तुम मधुर फलमूल से संपन्न चित्रकूट पर्वत पर जाओ। मैं उसी को तुम्हारे लिए उपयुक्त निवास स्थान मानता हूँ। वो सुविख्यात चित्रकूट पर्वत नाना प्रकार के वृक्षों से हरा भरा है। वहाँ बहुत से किन्नर और सर्प निवास करते हैं। मोरों के कलरवों से वो और भी रमणीय प्रतीत होता है। बहुत से गजराज उस पर्वत का सेवन करते हैं। तुम वहीं चले जाओ। वो पर्वत परम पवित्र, रमणीय तथा बहुसंख्यक फल मूलों से संपन्न है। वहाँ झुंड के झुंड हाथी और हिरन वन के भीतर विचरते रहते हैं। रघुनंदन, तुम उन सबको प्रत्यक्ष देखोगे। मंदाकिनी नदी, अनेकानेक जल स्रोत, पर्वत शिखर, गुफा, कंदरा, झरने भी तुम्हारे देखने में आएंगे। वो पर्वत सीता के साथ विचरते हुए तुम्हारे मन को आनंद प्रदान करेगा। हर्ष में भरे हुए टिड्डिप और कोकिलों के कलरवों द्वारा वो पर्वत यात्रियों का मनोरंजन सा करता है। वो परम सुखद और कल्याणकारी है। मदोत्पन्न मृगों और बहुसंख्यक मत वाले हाथियों ने उसकी रमणीयता को और बढ़ा दिया है। तुम उसी पर्वत पर जाकर डेरा डालो और उसमें निवास करो। नेक्स्ट चैप्टर भरद्वाज जी का श्री राम आदि के लिए स्वस्ति वाचन करके उन्हें चित्रकूट का मार्ग बताना, उन सबका अपने ही बनाए हुए बेड़े से यमुना जी को पार करना, सीता की यमुना और श्याम तट का प्रार्थना, तीनों का यमुना के किनारे मार्ग से एक कोस तक जाकर वन में घूमना फिरना, यमुना जी के समतल तट पर रात्रि में निवास करना।